आज हम लोग कोरोना महमारी और पेट आत लीवर से संभंधित समश्याओं के बारे में डिसकर्स करेंगे कोरोना के जो मरीज होते हैं उनमें लगवग 15-20% लोगों में पेट में दर्द और दस्त होना मुख्य लक्षन होते हैं जिसे हम food poisoning करके डॉक्टर से संपर्क में नहीं आते हैं और over the counter drugs लेके हम इसका इलाज करते हैं जो इसका precious समय होता है कोरोना को treat करने का इससे हम वो खो देते हैं अगर हमें इस तरह के कोई symptom आते हैं इस पेसलिए अगर हमारे परिवार में एक से जादा लोगों को इस तरह के symptom आ रहे हैं बहुत अलग अलग तरह का काढ़ा पी रहे हैं इसके अलावा जो medicine जो patient कोरोना के patient हैं वो कई तरह की allopathic medicines भी ले रहे हैं इन सभी से patient की पेट आत्मे समझें उत्पन होती हैं जैसे पेट में दर्ध होना, दस्त होना, मुह कड़वा होना, भूक नहीं लगना ये उन दवायों से होने वाले side effect हैं आप इन side effect अगर आपको होते हैं तो हमें इससे घबराना नहीं चाहिए अपने doctors से मिलना चाहिए, वो दवायों में कुछ इस तरह से परिवर्थन करते हैं कि वो आपके side effect या तो कम हो जाते हैं पूरी तरह से disappear हो जाते हैं तीसरी चीज हमें जो ध्यान रखनी है वो है कि Corona मामारी के उसमें हमें बहुत ज़्यादा stress होता है stress होता है हमारी बीमारी को लेके आगे आने वाले और दिक्कतों को लेके या बहुत सारी दवायों को कि किस तरह से इन दवायों को हम लें हमें इस stress से बहार निकलना चाहिए positive thoughts रखनी चाहिए stress से पेट में बहुत ज़्यादा मात्रा में acid और gas बनता है जो हमारी परशानी को बनाता है हमें तेज मिर्च मसाला तलीवी चीजें कम खानी चाहिए अच्छे fresh fruit, vegetables, धाई इनका सेवन ज़्यादा मात्रा में करना चाहिए और थोड़ा थोड़ा बार बार खाना चाहिए पानी और liquids की मात्रा भी बढ़ागे रखनी चीए इन सब तरीकों से हम Corona या उससे होने वाले side effects को हम आसानी से control कर सकते हैं और इस बिमारी से लड़ने में हम बहुत ही शक्षम हो पाएंगे धन्यवाद